Team इंडिया 10 दिसंबर से अपने नए मिशन का आगाज करने जा रही है, जो साउथ अफ्रीका को उसी के घर में हराने का है। पहले टी ट्वेंटी और वनडे सीरीज होगी, जिसमें Virat Kohli और रोहित शर्मा को आराम दिया गया है। ऐसे में मेन एक्शन तो 26 दिसंबर से ही शुरू होगा, जब टेस्ट सीरीज का आगाज होगा। साउथ अफ्रीका दौरा एक और घटना की याद दिलाता है जो Virat Kohli से जुड़ी हुई है, क्योंकि Team इंडिया का जब पिछली बार साउथ अफ्रीका का दौरा हुआ था तब Virat Kohli ने अपनी टेस्ट कप्तानी छोड़ी थी। अब जब ये दौरा शुरू होने वाला है तब अटकलें लग रही हैं कि उनका आखिरी विदेशी दौरा हो सकता है, यानी Virat Kohli Retirement की ओर बढ़ सकते हैं। अब इस दावे में कितनी सच्चाई है और क्या Virat Kohli सच में इस तरह का चौंकाने वाला फैसला लेंगे या नहीं, इस पर नजर डालनी होगी। दरअसल एक दिन पहले ही दक्षिण अफ्रीका के पूर्व कप्तान एबी डिविलियर्स का बयान आया था, जिसमें उन्होंने कहा कि शायद हम आखिरी बार Virat Kohli को साउथ अफ्रीका में खेलते हुए देख रहे हैं और हमें उनको एक बेहतरीन विदाई देनी चाहिए। AB de Villiers Royal Challenger Bengaluru में लंबे वक्त से Virat Kohli के साथ खेल रहे हैं। दोनों के बीच जबरदस्त बॉन्डिंग है और ऐसे में वो Virat Kohli को बेहतर समझते भी हैं। एबी डिविलियर्स ने कहा कि Virat Kohli अपने करियर के आखिरी फेज में है, ऐसे में अगर उन्होंने टी ट्वेंटी और वनडे सीरीज से आराम लिया है तो वो ये डिजर्व करते हैं, लेकिन टेस्ट में वो अपना दमदार खेल दिखाएंगे। ऐसे में साउथ अफ्रीका को इसके लिए तैयार रहना चाहिए। साउथ अफ्रीकी लेजेंड ने यह भी कहा कि शायद वे कोहली का आखिरी दौरा हो, ऐसे में हम उन्हें बेहतर विदाई देने के लिए तैयार हैं। टी ट्वेंटी World Cup में मिली हार के बाद Virat Kohli ने पहले टी ट्वेंटी और फिर वनडे की कप्तानी छोड़ी थी। 2021-22 के दक्षिण अफ्रीकी दौरे पर Virat Kohli बतौर टेस्ट Captain ही गए थे, लेकिन Team इंडिया को सीरीज में एक दो से हार मिली थी। इसी के बाद Virat Kohli ने ट्विटर पर एक लंबा संदेश लिखकर टेस्ट की कप्तानी छोड़ने का ऐलान किया था। Virat Kohli की अगुवाई में Team इंडिया ने सात साल टेस्ट फॉर्मेट में राज किया और हर बड़ी Team को उनके घर में जाकर हराया। Virat Kohli के बाद रोहित शर्मा ही तीनों फॉर्मेट में Team इंडिया की कप्तानी कर रहे थे। अब जब दो साल बाद Virat Kohli फिर से साउथ अफ्रीका जा रहे हैं, तब वह पूर्व कप्तान और एक सिर्फ बल्लेबाज हैं। पैंतीस साल के Virat Kohli अपने करियर के आखिरी फेज में हैं। हालांकि ऐसी उम्मीद कम ही है कि वो टेस्ट cricket इतनी जल्दी छोड़ना चाहेंगे। हालांकि वो इस ओर बढ़ सकते हैं कि किसी एक फॉर्मेट को छोड़ना पसंद करें, लेकिन वो टी ट्वेंटी या वनडे फॉर्मेट ही हो सकता है। बाकी सब अभी कयास है और अंतिम फैसला Virat Kohli का ही है।